नौसारी न सतेंदर दिक्षित जे 63 वर्ष नी उमरे इवानोंने शर्मा आवे तेवी ताजीगी सबर दोड करे छे तेमने अध्या सुधी गणा बदा मेडलों जित्या छे अना अजुपन दोडता रेवाने तेमनी खेवना छे बेजा रोगनिस ना आखा वर्ष दर्मियान 5000 किलोमेटा दोड पूर करी दे नौसारी शहर ने गोरो आप्यू छे बन होई तो माडवे जवाई बाकी घणी बहर पन न जवाई आवाज साल्तक करी छे बेजा रोगनिस ना आखा वर्ष दर्मियान तेमने 5000 किलोमेटा ने दोड कूरू करी ने युवानोंने पन विचालता थाए तेवो कार्य करी चे बन होई नौसारी ने कोरो पन आप्यू छे सतेंद्र दिक्षित घणी बदी मेराथोन मा भागली दो छे तेवो रोज 10-15 किलोमेटा दोडे चे तेमने 5 अने 10 किलोमेटा नी दोड सौथी वदारे वार हाप मेराथोन, फोल मेराथोन, अल्टरा रन, आट कल्लाक नी, नाइट रन, ट्रोण वार पूर्ण करी चे सतेंद्र दिक्षित मास्टर एतलेंटिक स्टेट लेवल चेंपिन्शिप में 10 किलोमेटा नी दोड मा गुजरात मा पर्था में यावाचे अभी ताज़ी ये साथे अनेक मेडलों जीतिया चे मेरा नाम सतेंद्र दिक्षित है और मेरी उमा 63 है मैंने अभी सवासाज से लगवाच दोडना सुरू किया है इससे पहले मैं थोड़ा बहुत बॉकिंग करता था लेकिन थोड़े समय पहले एक मास्टर गेम्स हुए थे उसमें मैने 100-200-400 में पाटिसिपेट किया था उसके बाद मैं मैंने चालू ही रख आज तक मैंने बन नहीं किया दोड़ना और उसके बाद मैं थोड़ा बड़ाता गया 5 km, 10 km, 21 km, 42 km और अभी लास्ट मैंने 67 km 12 गंटे के अंदर किया है इसको अल्टर रन बोलते हैं और पिछले रविवार को मैंने international marathon भी अटेंड किया है बड़ोधा में ही वो 47 km किया था मैंने और ये मेरा अब तक का स्वब से high achievement है और running मेरे लिए एक yoga है मैं यह की मानता हूं कि करगके मेरी सारी भीमारियां थेख हो गई मुझे अस्थमह था मुझे सर्वाइपल की प्रावलम थी प्रोस्टेट की प्लमम थी और बहुत सारी ममेरे इशिनोफिल ज्यादा थे, कॉलिस्टरल ज्यादा था, सब कुछ मेरा नॉर्मल हो गया है, मेरा ब्लड पॉसर नॉर्मल है, सुगर नॉर्मल है, ECG नॉर्मल है, हार्ट रेट नॉर्मल है, everything नॉर्मल है मेरी, मैं medically fit हूँ आज की तारिख में, और मैं लोगों से भी यही बोलता हूँ, कि सब लोग थोड़ा बहुत योग करें, थोड़ा walking करें, थोड़ा running करें, cycling करें, आपने अपने काम के अनुसार, जैसे समय मिले, walking कर सकते हैं, cycling कर सकते हैं, swimming कर सकते हैं, जैसी जिसकी जो इच्छा हो समय के अनुसार नौकरी के हिसाब से, इसे वो स्वस्त रहेंगे, और मेरे हिसाब से तो, मैं मुझे जो knowledge है, उसे हिसाब से, अगर आदमी 2 किलो मीटर या 4 किलो मीटर डेली running करें, तो उसको 40% heart rate के chances कम हो जाते हैं, और वैसे भी आज के यूग में तो इतना हेटिक लाइफ है, लोग इतना मेहनत करते हैं, केमिकल का खाते हैं, टाइम नहीं मिलता, जो वैसी है, टफ लाइफ है, तो यूग भहुत ही जरूरी है, और वैसे भी ये इंडिया का आजकल एक यूग चला है, जिसको बोलते हैं, इंडिया मुवमेंट, फिट इंडिया मुवमेंट, ये सरकार का अपनी गवर्मेंट का ये, ये सेंटरल गवर्मेंट का, उसमें भी सरकार भी कहती है, सब लोग फिट रहेंगे, तो काम भी अच्छा होगा, देश भी आगे जाएगा, तो मेरा तेज़ लापील है सबसे, सब लोग खुश रहें, हेल्दी रहें, All the best.